Hello everybody, welcome to Mystic World 11.11 ये आप लगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके person की current feelings और thoughts आपके लिए क्या है ये सारे star signs की reading होती है और ये एक short reading है और बिल्कुल timeless है So let's see आपके person क्या सोच रहे हैं और क्या feel कर रहे हैं आपके लिए आज So सबसे पहले हमारे पास four of swords फिर है हमारे पास knight of pentacles फिर है six of pentacles फिर है seven of wands bottom of the deck पर हमारे पास a knight of cups So I feel कि ये इनसान आपको कुछ offer करना चाहते हैं और उसके बारे में बहुत deeply सोच रहे हैं ये apology offer हो सकती है ये कुछ भी हो सकता है आपको पता होगा क्योंकि हर इनसान की अपनी एक unique situation है So आपकी situation के हिसाब से आपको पता है कि ये क्या offer है जो वो आपको देना चाहते हैं कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि ये इनसान अपनी feelings के बारे में आपको बताना चाहते हैं अब वो सोच रहे हैं कि अब इसका time आ चुका है And I feel कि ये balance है ये invest करना चाहते है अपनी energy अपना प्यार अपना time, attention आपको देना चाहते है And with the seven of wands I feel कि ये इनसान इन्होंने आप पर give up नहीं किया है ये इनसान fight करना चाहते हैं आपके लिए चाहे जितने भी obstacles हों सबके खिलाफ लड़ना चाहते हैं ये इनसान आप पर बिलकुल भी give up नहीं करना चाहते हैं ये इनसान fight करेंगे आपके लिए And I feel कि ये इनसान आपको pursue करना चाहते हैं आपको बताना चाहते हैं कि वो आपके प्यार के लिए कुछ भी कर सकते हैं आपके प्यार के लिए वो fight कर सकते हैं ये इनसान आपको ये बताना चाहते हैं So they really feel this motivation आपके person ने एक बहुत जादा motivation feel कर रहे हैं इस connection के लिए fight करने के लिए maybe आप लोग separation में थे या बहुत time से relationship बहुत अच्छा नहीं चल रहा था खामोशी सी थी, बहुत कम-कम बात हो रही थी so I feel कि आपके person के अंदर ये spark, ये motivation renew हुई है कि वो इस connection के लिए कुछ करें वो जो motivation कहीं खो गई थी वो spark, वो energy जो कहीं खो गई थी जो आपको भी शायद लग रहा होगा कि प्यार कम हो गया है और motivation और spark कम हो गया है वो renew हो गया है आपके person फिर से आपकी तरफ एक attraction, एक you know feel करना शुरू हो गए है कि they really need to fight for this connection they really need to do something उनको ये feel हो रहा है कि मुझे कुछ करना होगा इस connection के लिए क्योंकि ये हमेशा से ऐसे ही नहीं चलता रहेगा इसी slow slow you know pace के साथ नहीं चलता रहेगा कोई फाइदा नहीं होगा अगर इसी तरह slowly slowly हम चलते रहेंगे turtle की तरह तो कुछ भी नहीं होगा so हमें अब थोड़ा सा you know आगे बढ़ना होगा चीजों को थोड़ा तेज करना होगा आपके person इस वक्त ये सोच रहे हैं so ये four of swords को हम clarify कर लेते हैं कि ये कौन सी इतनी deep thought है जिसके अंदर आपके person है इस वक्त कोई बहुत deep thought है ये भी हो सकता है कि recently वो बिमार थे और अब recover उन्होंने कर लिया है so इसलिए भी वो ज़रा बहतर फील कर रहे है because उनकी energy बहाल हो गई है so हमारे पास है judgment so I really feel with the judgment ये एक बड़ी major energy है कुछ बहुत बड़ी realization है कुछ बहुत बड़ी चीज है जिसके बारे में ये सोच रहे है इसका तालुक इनसाफ से भी है किसी बड़े फैसले से भी है balance से भी है इसका तालुक किसी बहुत बड़ी realization से है जो आपके person को हुई है जिस पर ये एतना ज़ादा गहरी सोच में है और हो सकता है कि आपके person को realize हुआ है कि उन्होंने आपका time शायद बहुत ज़्यादा waste कर दिया है या आपके साथ वो नाइंसाफी कर रहे हैं किसी ना किसी अंदाज में और अपने साथ भी कर रहे हैं अगर वो बहुत ज़्यादा slow है कुछ action नहीं ले रहे कुछ stand करना होगा मुझे action कोई लेना होगा मुझे आगे बढ़ना होगा so आपके person इस बक बस इन्ही सोचों में हैं कि उन्होंने अब क्या action लेना है so ये आपकी quick energy update थी कुछ भी आपके लिए helpful रहा मुझे ज़रूर बताएगा comment section में I'll see you in my next video till then love you lots bye